Sukanya योजना में खाता खुलवाने वालों को एक बड़ा झटका लगा है। सरकार ने एक ऐसा फैसला किया है जिसकी वजह से आपको भी दो लाख चौरानवे हज़ार और तीन सौ अड़तालीस रुपये का नुकसान हो सकता है। इसी तरह PPF खाता खुलवाने वालों को भी एक लाख उनतीस हज़ार का नुकसान हो सकता है। आज हम आपको सरकार के इस फैसले के बारे में बताएंगे और आपको कैलकुलेट करके बताएंगे कि इतना बड़ा नुकसान कैसे होगा। दरअसल सरकार ने 1 अप्रैल 2020 से ब्याज दर में भारी कटौती की है। इस कटौती की वजह से आपकी लॉन्ग टर्म योजना पर असर पड़ सकता है। बेहतर है कि एक बार आप इस कटौती से होने वाले नुकसान को समझ लें।
मान लीजिए आप अपनी बेटी की शादी और पढ़ाई के लिए सुकन्या समृद्धि योजना में पैसा जमा करना चाहते हैं। आप हर महीने पाँच हज़ार रुपये जमा कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि चौदह साल तक रेगुलर पाँच हज़ार रुपये जमा करने पर आपको कितना पैसा मिलेगा। इस कैलकुलेशन के लिए हमारी वेबसाइट Aapka Paisa का सुकन्या समृद्धि कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आप इस कैलकुलेटर का यूज़ करके खुद भी सुकन्या योजना में मिलने वाली मैच्योरिटी की रकम जान सकते हैं। तो इस कैलकुलेटर में मैंने पहले 8.4 प्रतिशत सालाना की ब्याज दर के हिसाब से कैलकुलेट किया है। इससे ये पता चला है कि अगर आप हर महीने पाँच हज़ार रुपये चौदह साल तक जमा करते हैं तो 21 साल बाद जब सुकन्या योजना मैच्योर होगी उस वक्त आपको सत्ताईस लाख उनचास हज़ार दो सौ बावन रुपये मिलेंगे। लेकिन अगर सुकन्या योजना की नई ब्याज दर यानी 7.6 प्रतिशत का रेट डालकर कैलकुलेट करेंगे तो आपको 21 साल बाद मैच्योरिटी के वक्त चौबीस लाख चौवन हज़ार नौ सौ चार रुपये ही मिलेंगे। यानी नई ब्याज दर के हिसाब से आपको दो लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ अड़तालीस रुपये कम मिलेंगे।
इस कैलकुलेशन में मैंने मान लिया है कि सुकन्या समृद्धि अकाउंट पर मिलने वाला Interest Rate अगले 21 साल तक ऐसा ही रहेगा, लेकिन असल में ऐसा नहीं होता है क्योंकि हर तीन महीने में सरकार इसकी ब्याज दरों की समीक्षा करती है। लेकिन ये तो तय है दोस्तों कि अगर ब्याज दर घटी तो आपको नुकसान होगा। ये नुकसान कितना होगा इसे समझने के लिए हमें कोई ना कोई एक ब्याज दर लेनी ही पड़ेगी। अगर आपको इस कटौती की भरपाई करनी है तो आप अपनी मंथली डिपॉजिट बढ़ा सकते हैं।
अगर आप चाहते हैं कि आपको पहले की तरह ही 21 साल बाद साढ़े सत्ताईस लाख रुपए मिलें तो आपको अपना मंथली डिपॉजिट बढ़ाकर पाँच हज़ार छः सौ रुपये करना होगा। मतलब साफ है, या तो आप अपना डिपॉजिट बढ़ाइए या फिर मैच्योरिटी की घटी हुई रकम के लिए तैयार रहिए।
इसी तरह PPF अकाउंट पर भी ब्याज दर घट गई है। इसमें भी 0.8 परसेंट की कटौती की गई है। इस कटौती की वजह से आपको सवा लाख से ज़्यादा का नुकसान हो सकता है। कैसे होगा ये नुकसान, आइए देखते हैं।
PPF योजना में पहले 7.9 प्रतिशत सालाना के हिसाब से ब्याज मिलता था, लेकिन अब वो घटकर 7.1 प्रतिशत हो गया है। आइए देखते हैं कि अगर आप PPF अकाउंट में पाँच हज़ार रुपये महीने जमा करते हैं तो पहले वाले रेट पर कुल कितना पैसा मिलता है और नए रेट पर कितना पैसा मिलेगा। इसे कैलकुलेट करने के लिए हमने PPF Calculator का इस्तेमाल किया है। इस कैलकुलेटर का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो हमने इस कैलकुलेटर में पहले 7.9 प्रतिशत का रेट डालकर देखा तो 15 साल में मैच्योरिटी होने पर अट्ठारह लाख अट्ठारह हज़ार आठ सौ चौवालीस रुपये मिलते हैं, लेकिन ब्याज दर 7.1 प्रतिशत होने पर सोलह लाख नवासी हज़ार आठ सौ छियासठ रुपये मिलेंगे। यानी ब्याज दर घटने की वजह से आपकी मैच्योरिटी की रकम एक लाख उनतीस हज़ार रुपये कम हो जाएगी।
पहले के मुकाबले में सुकन्या योजना और PPF में ब्याज दर काफ़ी कम हो गया है और इसकी वजह से आपको नुकसान भी हो रहा है। लेकिन ये मत भूलिए कि इन दोनों योजनाओं की ब्याज दर अभी भी बैंक fixed deposit से करीब सवा परसेंट ज़्यादा है। आगे भी ऐसा अंतर बना रहेगा, इसलिए आप इन दोनों योजनाओं में अपनी कंट्रीब्यूशन को बंद करने की गलती मत कीजिएगा, क्योंकि इतनी सेफ योजना कोई दूसरी नहीं है। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। आप इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें और आगे ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को टैप करना ना भूलें।